हेलो फ्रेंड, फिर से आपके अपने YouTube channel A.B Square Educational Group में स्वागत करती हूँ। आज मैं 10th class के trigonometry का क्वेश्चन लेकर आई हूँ जो सिद्ध करने वाला है। ये बोर्ड एग्जाम में कम से कम दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं। हम लोग जब भी सिद्ध करते हैं तो या तो एल एच एस से करते हैं या आर एच एस से करते हैं या तो दोनों तरफ से करते हैं, लेकिन एल एच एस वाला रहता है जो आर एच एस में लाना रहता है, आर एच एस वाला एल एच एस में, या तो दोनों तरफ से चल के हम दोनों को मान बराबर कर देते हैं तो प्रूफ हो जाता है। तो हम लोग चलते हैं यहाँ पर एल एच एस से। तो इसमें एल एच एस में है क्या, cosec theta minus cot theta के होल स्क्वायर बराबर में है वन माइनस कॉस थीटा बटा वन प्लस कॉस थीटा, इसे प्रूफ करना है। तो हम लोग जैसा जानते हैं कि कॉसेक थीटा बराबर एक फार्मूला आता है साइन में, वो होता है वन बटा साइन थीटा। तो इसका फार्मूला हो गया वन बटा साइन थीटा। और एक कॉट थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, एक हम लोग पढ़े थे कि tan थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, उसी का उल्टा होता है कॉस थीटा बराबर कॉस कॉट थीटा बराबर होता है कॉस थीटा बटा साइन थीटा। तो यहाँ पर हम लोग वो फार्मूला लिख देंगे क्या, कॉस थीटा बराबर बटा में साइन थीटा। ये हो गया कॉट थीटा बराबर फार्मूला, इसका होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर कर देंगे। अब इसी में आगे ये दोनों का एलसीएम ले लेते हैं तो हो जाएगा साइन थीटा। तो साइन थीटा साइन थीटा कट गया तो बचेगा वन, और माइनस है तो माइनस, ये साइन थीटा से ये साइन थीटा कट जाएगा तो बच जाएगा कॉस थीटा। तो कॉस थीटा लिख देते हैं, इसका होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर। अब जब दोनों का होल स्क्वायर है तो हम इसको अलग-अलग लिख सकते हैं, तो हम लोग लिख देते हैं ऐसे वन माइनस कॉस थीटा के होल स्क्वायर और बट्टा में साइन थीटा का होल स्क्वायर, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। अभी होल स्क्वायर है तो ये गुना में होगा, इसे हम गुना में लिख सकते हैं, जैसे कि one minus cos theta into one minus cos theta, ये दोनों का जब गुना करेंगे तो स्क्वायर हो जाएगा। तो जब स्क्वायर है तो हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, तो ऐसे हम लोग लिख देते हैं। अभी साइन स्क्वायर थीटा बराबर एक हम लोग फार्मूला पढ़े थे क्या, one minus cos square theta होता है, ये होता है। तो यहाँ पर वन है तो इसको स्क्वायर कर देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वन का स्क्वायर भी वन ही होता है। तो यहाँ पर ये एक फार्मूला के रूप में आ गया A square minus B square, तो इसे हम अब तोड़ देते हैं। तो वन माइनस जो है जो ऊपर वाला लिख देते हैं one one minus cos theta. अब नीचे वाला को फार्मूला पर क्या हो जाएगा, A, A minus B into में ए प्लस बी के फार्मूला पर टूट जाएगा, क्योंकि A square minus B square के काम कर रहे हैं। तो इसे ऐसे लिखेंगे one minus cos theta into में वन प्लस कॉस थीटा हो जाएगा। तो ये वन माइनस कॉस थीटा से वन माइनस कॉस थीटा तो कैंसिल हो जाएगा, तो one minus cos theta one minus cos theta बटा में वन प्लस कॉस थीटा बच जाएगा। तो हम लोग के यही प्रूफ करना था वन माइनस कॉस थीटा बटा में वन प्लस कॉस थीटा। तो हम लोग का आंसर भी वो आ गया वन माइनस कॉस थीटा बटा में वन प्लस कॉस थीटा, यानी कि हम लोग का आर एच एस प्रूफ हो गया। धन्यवाद दोस्तों, अब कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।